Assalamu alaikum class prep, today we are going to start our new work that is जुम्ले बनाएं Open your Urdu Notebook, हमने आज उर्दू का काम करना है जुम्ले बनाएं जैसा कि हमने थर्टाम में पहले भी काम ये कर चुके हैं जुम्ले बनाने वाला तो आज हमाई नम्रिंग जो है वो 25 से 27 तक है तो let's start with the work, first word is सूरज सूरज के क्या क्या sentences हो सकते हैं, क्या जुम्ले बना सकते हैं सूरज के सूरज किस तरह कहुता है, सूरज का रंग क्या है, सूरज पीला है, सूरज गोल है तो हम different sentences जो हैं वो एक word से बना सकते हैं, तो start करें मेरे साथ written work सीन वाज सूर, रेजिम रज, सूरज, राइटिंग शुट पी एक्सिलेंट गोल, गाफ पाउ, गोल, लाम, गोल, लाम, हाफ लाइन से उपर, हाफ लाइन से नीचे, सूरज गोल है हे के बाद आप कर्व बनाएंगे, कर्व जे साथी बढ़िये लिखेंगे, और हे की हुक लगाएंगे और हर सेंटेंस के, हर जुबले के आखिर में हम उर्दों में क्या लगाते हैं, खत्मा क्या लगाते हैं, खत्मा, सूरज गोल है, सूरज के क्या जुम्ला बनाया हमने, सूरज गोल है इसके जगा पर हम क्या लिख सकते हैं सूरज पीला है सूरज चमक रहा है ठीक है तो कोशिश किया करें मुख्लिब जुम्ले बनाने की सूरज सूरज गोल है नेक्स्ट जो हमारा वर्ड है वो है शे आपने शे देखा है यह जो है जंगली जनवर है अगर आप शूगए हो चिर्या कर गए हो तो वहाँ पर आपने शेर देखा होगा तो शेर जो है जंगलों में रहता है तो एक dangerous animal है एक क्या है dangerous animal है खतरनाक जनवर है तो शेर का जुमला हम बनाएंगे शेर ट्री टिक तेम स्टेप बनाएंगे ये का शीन के त्री डॉट ये के टू डॉट शेर सीन वाउस सो टू टी देन कब शेर सो रहा रे हाफ लाइन से उपर हाफ लाइन से नीचे हे लिफा बिल्कुल स्ट्रेट हे की हुख लगाएंगे और हे बढ़िये है फॉस्टी देन कब शेर सो रहा है और एंड में क्या लगाते हैं हम खत्मा क्या लगाते हैं खत्मा शेर शेर सो रहा है शेर खाना खा रहा है शेर दोड रहा है ठीक है शेर एक जानवर है तो हम इस तरह से मुक्तिब जुमले बना सकते हैं जो अभी हमने write किया है वो है शेसो रहा है ठीक है Now move to the next sentence अगले जुम्ले की तरफ आएंगे जो कि है साबुन साबुन से हम क्या करते हैं स्वाद अलिफ सा बेन उन बन साबुन साबुन का जुम्ला क्या बनाएंगे साबुन से हाद धो साबुन के गुलाई अच्छी सी बनानी है साबुन सीन बढ़िये से के लिए two teeth then curve बढ़िये बनाएंगे साबुन से हेल इफ हाद हेल इफ हाद का बिलकुल straight होना चाहिए then hook बनाते हैं और साद में थे लिखेंगे ते और दो चश्मी हे की साउंड को जब जोडते हैं तो बन जाती है थे हेल इफ हाद हाद साबुन से हाद डाल हाफ लाइन से उपर हाफ लाइन से नीचे डाल हमेशे गोल होती है दो चश्मी हे और वाओ धो बाओ आपकी हाफ लाइन से उपर जाएगी और हाफ लाइन से नीचे साबुन से हाद धो साबुन साबुन से हाद धो तो यह हमने जुम्ले बनाए हैं जिनको आपने राइट करना है और पिर साथ साथ लाइन भी करना है ओके learn करें, rough copy पर practice करें और अच्छी सी इसकी आपने practice करनी है need and excellent writing में टेक कियर